जय हिंद दोस्तों, आज का यह टॉपिक ईवीएस के विद्यार्थियों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है और जितने भी एग्जाम जिसमें ईवीएस के प्रश्न आते हैं उसमें ACID RAIN से एक न एक प्रश्न पूछा गया है। तो यह वीडियो आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है, कृपया इसे स्किप करके ना देखें, अगर सीखना है तो पूरा देखें। तो चलिए अम्ल वर्षा को पूरा देखते हैं हम लोग। चलिए आगे देखते हैं, इसके बारे में जानते हैं कि अम्ल वर्षा क्या है, अम्ल वर्षा का क्या प्रभाव है और इसे हम कैसे कम कर सकते हैं। रोक तो नहीं सकते क्योंकि आज पर्यावरण इतना प्रदूषित हो गया है कि इसे रोकने चाहें तो हमें सारे फैक्ट्रियां बंद करनी होगी, तो हम रोक तो नहीं सकते हैं लेकिन इसके प्रभाव को हम कम कर सकते हैं और कुछ हद तक इसे कंट्रोल कर सकते हैं। अम्ल वर्षा, अम्ल वर्षा होती कैसे है उसको जान लेते हैं। जितने भी धुआं छोड़ने वाले कल कारखाने, वाहन या जो भी उपकरण है जिससे हमें धुआं निष्कर्षित होते हुए दिखाई पड़ता है, जैसे कि कोई फैक्ट्री ले लीजिए, चाहे ट्रेन ले लीजिए, चाहे बिजली संयंत्र ले लीजिए, ये सब धुआं छोड़ते हैं। तो धुआं में क्या होता है, सल्फर के डाइऑक्साइड, नाइट्रोजन के डाइऑक्साइड और कार्बन के डाइऑक्साइड। इसके अलावे और कई सारी गैसें होती जैसे कार्बन मोनोऑक्साइड। ये सारी गैसें बहुत ही जहरीली होती है और पर्यावरण को प्रदूषित करने वाली होती है। इन्हें क्लोरोफ्लोरोकार्बन के नाम से भी जाना जाता है। ये मेन है अम्ल वर्षा के कारक। अब ये होता क्या है, जब ये दूषित हवा ऊपर उठती है तो जा कर के बादलों से मिलती है और जब बादल वर्षा कराते हैं उन्हीं वर्षा के साथ ये H N O three nitric acid या H two S O four sulphur dioxide के रूप में, सॉरी सल्फ्यूरिक एसिड के रूप में आकर के नीचे गिरती है और जहाँ जहाँ ये गिरती है वहाँ ये विनाश लीला को दिखाती है। पेड़ पौधे मरने लगते हैं, इमारत जिसमें मार्बल लगे हुए हों वो बर्बाद होने लगते हैं, जैसे कि ताजमहल। तो ताजमहल का रंग धीरे धीरे फीका पड़ रहा है, यानी काला हो रहा है, उस तरह का चमक नहीं है। क्यों? क्योंकि यमुना नदी इतनी प्रदूषित हो गई है कि उस पा-, आसपास के इलाके में ACID RAIN होता है। तो चलिए विस्तार से और हम जानेंगे, क्या इसे जलीय जीवों को कोई खतरा है वो भी जानेंगे। तो हमने देखा स्थलीय पेड़ पौधे जीव जंतु पर नुकसान हो रहा है, लेकिन ये घुला हुआ पानी जो कि ACID RAIN है, यदि किसी जलाशय में जाता है तो उनके जीवों पर भी बुरा असर डालता है। चलिए विस्तार से आगे देखते हैं। अम्लीय वर्षा क्या है। अब हम सबसे पहले ये जानने का प्रयास करेंगे आखिर अम्ल वर्षा है क्या।
तो इसका जवाब है अम्ल वर्षा वह वर्षा होती है जिसमें मुख्य रूप से रासायनिक तत्व, जैसे हमने कहा आपको सल्फर के डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन के डाइऑक्साइड एवं प्रदूषण का मिश्रण होता है। दरअसल यहाँ प्रदूषण नहीं होता, यहाँ पर प्रदूषक होगा, जैसे धूल कण भी बहुत सारे हानिकारक कचरे हैं और भी कई सारी चीज़ें हैं जो मैंने पहले ही बताया आपको, वो सारे मिल जाते हैं। और ये किस में मिलते हैं जाकर के? तो वर्षा में मिलते हैं और इस प्रकार की वर्षा को अम्ल वर्षा कहते हैं। यह धरती पर एक हल्के अम्लीय सांद्रण के रूप में गिरता है। अब ये समझिए आप सांद्रण क्या होता है। सांद्रण मीन्स होता है डेंसिटी, घनत्व, घोल का, सबका नहीं, घोल का, यानी पानी में कितना प्रतिशत मिला हुआ है। जो बारिश हो रही है, हो सकता है उसमें फिफ्टी परसेंट मिला हो, हो सकता है दस परसेंट मिला हो, तो जितना ज़्यादा मिलेगा उतना ज़्यादा इसको हम सांद्र कहेंगे, और जितना कम मिला रहेगा उतना अच्छा है, जितना ज़्यादा मिलेगा उतना ही ये नुकसानकारक है। और ये जब गिरते हैं धरती पर तो पेड़ पौधे और जीव जंतु, खास करके जलीय जीव जंतु पर बुरा प्रभाव डालते हैं। ये आपने जाना कि अम्ल वर्षा क्या होता है। अब वैज्ञानिकों ने क्या कहा है? तो वैज्ञानिकों ने कहा कि वर्षा के जल में अम्लों की उपस्थिति को अम्ल वर्षा कहेंगे। कोई भी प्रकार की अम्ल यदि वर्षा में मिल जाते हैं तो उसे हम कहेंगे अम्ल वर्षा, और जिसके कारण हमारा पर्यावरण, हमारा वातावरण बुरी तरह प्रभावित होता है। इसमें पेड़ पौधे को तो नुकसान होता ही होता है, साथ में सारे जीव जंतुओं को भी नुकसान होता है, यहाँ तक कि इंसानों को भी होता है। इसकी खोज किसने की थी? तो अम्ल वर्षा की खोज रॉबर्ट एंगस स्मिथ ने की थी। अम्ल वर्षा की खोज रॉबर्ट एंगस स्मिथ ने की थी। अब देखते हैं अम्ल वर्षा के प्रकार। अभी हमने जाना अम्ल वर्षा, अम्ल वर्षा की खोजकर्ता, और अब हम जानेंगे अम्ल वर्षा के प्रकार। तो देखते हैं अम्ल वर्षा के दो प्रकार होते हैं। एक है गीली अम्लीय वर्षा जो कि बारिश के रूप में गिरती है, दूसरी है सूखी अम्लीय वर्षा। दोनों पर चर्चा आगे होगी। गीली अम्लीय वर्षा जब अम्लीय वर्षा बर्फ, धुंध एवं बारिश बारिश के रूप में होती है उसे गीली अम्लीय वर्षा, यानी यदि वो बर्फ गिरता है, ओला, उसके रूप में एसिड मिला हो, या धुंध जैसे कोहरा गिरता है, ओस गिरता है, शीत गिरता है, उसमें अम्ल अम्ल मिला हो, या बारिश होती उसमें अम्ल मिला हो, ये सब गीले हो जाते हैं, गीले कर देते हैं चीज़ों को, इसलिए गीली अम्लीय वर्षा।
नेक्स्ट है सूखी अम्लीय वर्षा, जब अम्लीय प्रदूषक धुएं या धूल के रूप में गिरते हैं। कोई ज़रूरी नहीं कि हर बार बारिश ही होगा, कभी धूल भी, प्रदूषण भी तो होता है ना। मान लीजिए कहीं आप रात में देखे होंगे जो टावर पर लाइट जलता है, उस पर देखिएगा कितने धूल के कण टिमटिमाते हुए आपको नजर आएंगे। तो वो धूल आखिर गिर तो रहा है ना, हवा में उठा फिर नीचे आया, तो जहाँ जहाँ ये पड़ेगा उसको प्रदूषित करेगा ये। तो ये सूखे रूप में गिरा इसलिए सूखी अम्लीय वर्षा कहेंगे। और ये ज़्यादा कहाँ पर गिरते हैं, आपने घरों में देखा होगा धूल कण चिपके हुए रहते हैं। कितना भी आप साफ कर लीजिए, सड़क किनारे यदि घर है तो आपके घरों में धूल आता है। और पेड़ पौधे भी आपने देखा होगा कि जो कोलियरी इलाका होता है, जहाँ कोयला खनन होता है, जहाँ और भी चीज़ें खनन होती है, तो वहाँ के पेड़ पौधे गंदे दिखाई देते हैं, काले दिखाई देते हैं, क्योंकि वहाँ धूल कण गिरते हैं। और स्मारक, स्मारक मतलब कि बढ़िया बढ़िया भवन, जैसे ताजमहल हो गया, लाल किला हो गया, इसी तरह के भवन प्रभावित होते हैं। अब इसके कारण की चर्चा करेंगे, अम्ल वर्षा आखिर क्यों होती है, उसके कारणों को जानने का प्रयास करेंगे। अम्ल वर्षा का मुख्य कारण है वायु प्रदूषण, यानी वायु प्रदूषित होगी और उसी वारिस, उसी प्रदूषित वायु में वर्षा होगी तो वो किसी न किसी के रूप में, चाहे सूखा हो चाहे गीला हो, पृथ्वी पर आकर गिरे ही गिरेगी। और इसका सबसे मुख्य कारण है कार्बन डाइऑक्साइड। हमने सल्फर डाइऑक्साइड बताया था, हमने नाइट्रोजन डाइऑक्साइड बताया था, हमने सल्फर डाइऑक्साइड बताया, हमने हाइड्रोजन के ऑक्साइड बताया। सभी के सभी कार्बन मोनोऑक्साइड, हाइड्रोफ्लोरोकार्बन, क्लोरोफ्लोरोकार्बन, ये सारे के सारे ग्रीन हाउस गैसें हैं जो कि अम्ल वर्षा के लिए जिम्मेदार माने जाते हैं और पृथ्वी का तापमान बढ़ाने के लिए भी जिम्मेदार माने जाते हैं। दरअसल यह कार्बन डाइऑक्साइड जल के साथ प्रतिक्रिया करके कार्बनिक एसिड बनाता है और जिसके कारण अम्लीय वर्षा होती है। वैज्ञानिकों के अनुसार वर्षा के जल में अम्लों की उपस्थिति को अम्ल वर्षा कहते हैं। ये पहले हमने देखा। तो वायुमंडल में क्या-क्या है? सल्फर के डाइऑक्साइड है, नाइट्रोजन के ऑक्साइड हैं, और ये निकलते रहता है। कहाँ से निकलता है? फैक्ट्रियों से निकलता है, वाहनों से निकलता है, कल कारखानों से निकलता है, ज्वालामुखी विस्फोट से भी निकलता है। तो ये निकलते रहता है, जिसके कारण इसी धरती पर घूम करके वर्षा होती है और अम्ल वर्षा कहलाती है। अम्ल वर्षा का पीएच 5.5 से भी कम होता है। देखिए 7 पीएच है तो उदासीन मानेंगे, 7 से ऊपर है तो क्षारकीय और 7 से नीचे है तो अम्लीय है। तो पीएच का स्तर जितना गिरते चला जाएगा अम्लीयता उतनी ही बढ़ती चले जाएगी।
वैज्ञानिकों का मानना है कि जीवाश्म ईंधन को जलाने से अम्लीय वर्षा हो जाती है और वर्षा अम्लीय भी होती है। अब ये जीवाश्म ईंधन क्या है? जब जीवों के अवशेष जमीन के अंदर हजारों लाखों वर्षों तक दबे रहते हैं तो वो कोयले बन जाते हैं या पेट्रोलियम के उत्पाद बनते हैं। इन चीज़ों को जलाने से हानिकारक गैसें निकलती है जो अम्लीय वर्षा के कारक होते हैं। जब भी हम जीवाश्म ईंधन को जलाते हैं उसमें नाइट्रोजन के ऑक्साइड, कार्बन के ऑक्साइड, सल्फर के ऑक्साइड इत्यादि निकलते हैं जो वायु को प्रदूषित करते हैं और वह प्रदूषित वायु जल से मिलती है और अम्ल वर्षा हो जाती है। अम्ल वर्षा के दुष्परिणाम, इसके नुकसान भी हैं। परिणाम मीन्स होता है क्या फल मिला उसका, लेकिन दुष्परिणाम यानी नुकसान वाला ही फल मिला।
नहीं सेट हुआ कंप्यूटर क्या?
अम्ल वर्षा के कारण जलीय प्राणियों की मृत्यु, खेतों और पेड़ पौधों की वृद्धि में गिरावट, तांबा और सीसा जैसे घातक तत्वों का पानी में मिल जाना, ये सभी दुष्परिणाम देखे जा सकते हैं। जर्मनी व पश्चिम यूरोप में जंगलों के नष्ट होने के कारण भी अम्ल वर्षा ही है। और जर्मनी और यूरोप में क्यों हुआ ऐसा अम्ल वर्षा? क्योंकि सबसे पहले यूरोपीय देश ही औद्योगिकरण को लाए थे, तो सबसे ज़्यादा उद्योग वहाँ है, तो सबसे ज़्यादा प्रदूषण भी वहाँ होगा। मनुष्य पर भी इसका परिणाम गंभीर होता है। अम्लीय वर्षा के कारण आगरा का ताजमहल पीला पड़ रहा है। हमने कहा था ताजमहल रंग खराब हो रहा है। अब अम्लीय वर्षा के प्रभाव को जान लेते हैं। चलिए, अम्ल पदार्थों तथा संरचनाओं को दुर्बल बना देते हैं, जैसे मार्बल, लाइमस्टोन, सैंडस्टोन आदि से निर्मित बिल्डिंग का डैमेज होना। अम्ल वर्षा के कारण मृदा की अम्लता बढ़ जाती है, जिसका मानव तथा जलीय जीवन पर विपरीत प्रभाव पड़ता है तथा कृषि उत्पादकता भी कम हो जाती है। अम्लीयता सॉइल माइक्रोबियल फौना तथा नाइट्रोजन सीक्वेंस को भी प्रभावित करते हैं। फौना क्या होता है? जितने भी पेड़ पौधे इस संसार पे हैं, सॉरी, जितने भी जीव जंतु इस संसार पर हैं उसे फौना कहा जाता है, और जितने भी जितने भी पेड़ पौधे इस संसार पर हैं उसे फ्लोरा कहा जाता है। आगे देखते हैं, नाइट्रोजन फिक्सन को भी प्रभावित करता है। मृदा रसायन में परिवर्तन होने से उत्पादकता भी कम हो जाती है। अम्ल वर्षा के कारण steel zinc oil, waste paint, automobile coatings आदि का संक्षारण होने लगता है। ऑटोमोबाइल कोटिंग यानी हम लोग पेंटिंग जो किया हुआ रहता है, जैसे गाड़ी वगैरह में जो कलर होते हैं वो खराब होने लगते हैं।
अगला है, अम्ल वर्षा का नियंत्रण कैसे किया जाए? जब ये इतना हानिकारक है तो इसे रोकना भी जरूरी है। तो चलिए देखते हैं। जलाशयों तथा कृषि भूमि को पीरियोडिकली लाइम्ड करना चाहिए, जिससे अम्ल वर्षा के दौरान अम्लीयता उदासीन हो जाती है। ये क्या कहने का मतलब है? ये कहना चाह रहा है कि जो जल स्रोत है उसे चूना जैसा, चूना क्या है, लाइम्ड है, उसे डालना चाहिए, क्लोरीन डालना चाहिए, जो ब्लीचिंग पाउडर होता है वो डालना चाहिए, जिससे वो उदासीन हो जाए। अम्ल और क्षारक मिलने से उदासीन हो जाता है। वायुमंडल में सल्फर डाइऑक्साइड की मात्रा को कम करने के लिए ऐसे ईंधनों का उपयोग करना चाहिए जिसमें सल्फर हो ही नहीं। जैसे मान लें सोलर हमने प्रयोग कर लिया, हमने इंडक्शन का यूज कर लिया, तो ऐसे में क्या है, सल्फर निकलेगा ही नहीं। तो इस तरह हम कम कर सकते हैं। कोल बर्निंग के दौरान उत्सर्जित SO2 यानी सल्फर डाइऑक्साइड को रीयूज करने के लिए स्क्रबर्स का उपयोग करना चाहिए। अब देखिए, जब भी कोयला जलाया जाता है बिजली उत्पादन के लिए सल्फर डाइऑक्साइड तो निकलेगा, बाकी और चीज़ें निकलेगी, तो उसमें एक स्क्रबर होता है, उसे लगा देना चाहिए जिससे वो कम हो जाए, सल्फर डाइऑक्साइड ना निकले। अम्ल वर्षा तथा अन्य पर्यावरणीय प्रदूषण के प्रति पब्लिक को जागरूक करना चाहिए, लोगों की जागरूकता होनी चाहिए। अमूमन आपने देखा होगा कि एक घर कट के लिए लगभग पाँच छः पेड़ काटे जाते हैं, चाहे वो खिड़की के लिए हो, चाहे दरवाजे के लिए हो। तो अगर पेड़ काट रहे हैं तो बदले में पेड़ लगाना भी चाहिए। अगर आपके पास जगह उपलब्ध है तो वहाँ पेड़ लगा दीजिए, यदि आपके पास जगह उपलब्ध नहीं है तो आप कहीं भी पेड़ लगा दीजिए। पेड़ पौधे का बहुत ही महत्व है। तो अब इस तरह आपने देखा, अब देखते हैं अम्ल वर्षा का समाधान क्या है। तो इस समस्या का समाधान एक ही प्रकार से संभव है। इसके लिए जितना भी हानिकारक वायु और पदार्थ के स्रोत हैं, पदार्थ के स्रोत यानी जो भी घातक चीज़ें निकलती है, हानि वाली चीज़ें निकलती है, उन पर नियंत्रण लगाना है। और वे सभी व्यक्ति जो संस्थाएं इस विषय पर कार्यरत हैं उन्हें सारी जानकारी देना, उन्हें तो करना ही चाहिए। यदि कोई फैक्ट्री चलाता है तो उसके आसपास पेड़ उन्हें लगाने चाहिए। इस तरह के नियम बनाने होंगे। कोई उपाय नहीं है, इसको रोकने का एकमात्र इलाज है प्रदूषण को कम कीजिए, चाहे जैसे भी हो। उम्मीद करता हूँ आपको यह टॉपिक अच्छा लगा होगा, समझ में आया होगा। अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए और हमें कमेंट करके बताइए आज का यह वीडियो आपको कैसा लगा। धन्यवाद।